नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। जो भाई और बहन हमारे वीडियो पे पहली बार आए हैं, उनसे हाथ जोड़कर निवेदन है, भाइयों एवं बहनों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ सामग्री।
इधर मैंने लिया है हरी मटर, इसका मैंने छिलका उतार लिया है। सरसों का तेल है, लहसुन, अदरक, मिर्च है, चाट मसाला है, एक चुटकी हींग है, जीरा है, इधर सब्जी मसाला है, स्वाद के अनुसार नमक है, गेहूँ का आटा है। मटर को मैंने दरदरा पीसा हुआ है, अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट बना लिया है। आज मैं बनाने वाली हूँ हरे मटर के पराठे। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। अब मैं इसमें डालूँगी जीरा और हींग। जीरे को अच्छी तरह से चटका लूँगी। दोस्तों, यदि आप लोग हमारे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो हाथ जोड़कर निवेदन है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं इसमें डालूँगी अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट। इसे थोड़ी देर तक पकाएँगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। मसाले को भी थोड़ी देर तक भूनूँगी। अच्छी तरह से इसको चलाते हुए भूनूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी हरा मटर, मैंने जो पीस के रख लिया है, और इसे धीमी आंच पर पकाएँगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। धीमी आंच पर इसे पकाऊँगी। दोस्तों, एक बार आप लोग अपने घर पे हरी मटर के पराठे ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि हमारी रेसिपी कैसी बनी हुई है। अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद के अनुसार नमक और इसे एक बार अच्छी तरह से फिक्स, फिर से मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। अब हमारा स्टफिंग लगभग तैयार हो चुका है, इसे चूल्हे से नीचे उतार देंगे। बहुत ही टेस्टी हमारा स्टफिंग तैयार हुआ है दोस्तों, एक बार आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें मैं डालूँगी चाट मसाला। चाट मसाला डाल के इससे फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। यदि आप लोगों के पास चाट मसाला नहीं है तो आप नींबू या पिसा हुआ आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। एक दूसरे बर्तन में रख देंगे ठंडा होने के लिए।
आटा हमारा बहुत अच्छे से फूल चुका है, इसे एक बार अच्छी तरह से और मसल देते हैं। आप लोग देख सकते हैं आटा हमारा बहुत ही सॉफ्ट है। एक छोटी सी लोई लेंगे, इसे चिकना करेंगे अच्छी तरह से मसलते हुए। इसे एक पेड़े का आकार दूंगी। आप देख सकते हैं। अब मैं इसे कटोरी के आकार का बनाऊंगी। इसके अंदर भरूंगी स्टफिंग को। स्टफिंग को थोड़ा ज़्यादा ही भरूंगी, तभी पराठे खाने में टेस्टी लगते हैं। स्टफिंग हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसको दबाते हुए इसके अंदर भरेंगे और इसे गोल करेंगे। अब मैं इसे गोल करते हुए इसको बंद कर दूंगी। स्टफिंग को हल्का हल्का दबाते जाएंगे और इसे बंद करते जाएंगे। एक बार आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा हमारे पराठे कैसे बने हुए हैं। ऊपर का भाग थोड़ा सा निकाल देंगे, इसे फिर से अच्छे से बंद कर देंगे, इसे गोल करेंगे। अब मैं इसे बेलन की सहायता से बेलूँगी। हल्के हाथ से बेलेंगे, ज़्यादा दबाएंगे नहीं। इधर तावा मेरा गर्म हो चुका है, पराठा भी मैंने बेल के तैयार कर लिया है। अब मैं इसे डालूंगी तावे के ऊपर। तवा मेरा गर्म हो चुका है, पराठे को डाल दूंगी इसके ऊपर। धीमी आंच पे सेकूंगी इसे। अब मैं पराठे को दूसरी तरफ पलट दूंगी। इस पे लगाऊंगी सरसों का तेल। तेल मैं दोनों तरफ से लगाऊंगी और धीमी आंच पे इसे पकाऊंगी। आप लोग एक बार अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी पराठे लगते हैं खाने में। इसे मैं दूसरी तरफ से भी सरसों का तेल लगा देती हूँ। एक तरफ से हमारा पराठा सिक चुका है, इसे दूसरी तरफ पलट पलट देंगे। अब मैंने पराठे को दूसरी दोनों तरफ से सेंक लिया है, इसे एक प्लेट में रखेंगे। बाकी के बचे हुए पराठे मैं इसी तरह से बना लूँगी। इसे दूसरी तरफ पलट दूँगी। अब इसमें मैं लगाऊंगी सरसों का तेल। सारे पराठे मैं इसी तरह से सेंक लूँगी। इसे दूसरी तरफ पलट देंगे। इधर भी लगाएंगे सरसों का तेल। सारे पराठे मैंने बना के तैयार कर लिए हैं दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं ठंडी के मौसम में गर्मा गर्म मटर के पराठे खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट करके बताइएगा हमारे पराठे कैसे बने हुए हैं। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी हमारा पराठा बना हुआ है, बहुत ही मुलायम है। आप लोगों को दिखाती हूँ मैं।
बहुत ही टेस्टी और यम्मी है। इसे मैं तोड़ के दिखाती हूँ आप लोगों को। इसके अंदर का स्टफिंग बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही लाजवाब हमारा पराठा बना हुआ है।